इसलाम अलेकुम विवर्स मैं हूँ बश्राइज और आप देख रहे हैं हाई विवर्स आज आज आपके लिए एक रूपम प्रेमटी लेके आई हूँ उसमें यह है कि हम आपको बताएंगे कि घर में जो माइक्रोवेव ओबन है वो जब गंदा हो जाता है तो आप उसको कैस कर सकते हैं कि अंदर से कितना गंदा हुआँ इसकी छत में देखें इसको कैसे नीट-and-टेन कर सकते हैं तो विवर्स आज मैं आपको बताऊंगी कि आप माइक्रोवेव को किस तरह नीट-एंटेन कर सकते हैं और इसके लिए हमें जो जो चीज़ेयर हैं मैं आपको नेताते जो glass cleanser है या जो वैसे normally glint है वो चाहिए और हमें चाहिए tissue तो विवर्स ये चीज़े हमें चाहिए हम मैं आपको बताऊंगी कि हम कैसे microwave को clean करेंगे चलें अब हम आपको बताते हैं कि microwave को कैसे clean करेंगे जी तो विवर्स सबसे पहले हम लुग क्या करेंगे कि इसके अंदर ये जो glass की plate है इसको हम निकाल लेंगे और इसको निकालने के बाद रहेंगे हम ये ब्रतन की plate को जैसे बताते हैं वैसे ही इसको वाश करेंगे फो उसके साथ अच्छे से लगाके तो आप इसको बोश कर लेंगे ची तो वीवर्स अपने एक प्रेट को इसको एक प्रेटब ड्राय होने कीलियर एक टीक है का प्रेट को अप्रेट अपने रखते हैं यह तो विवर्स आप मैंने इसके दो पीसिस कर लिए हैं हम ने इसके उपर इसके अंदर में चोड़ लाई है तो आपका अगर माइक्रोविव बहुत ज्यादा गंदा है तो आप लीमू की क्वांटिनी वह बढ़ा सकते हैं अभी जो है मेरे पास जो माइक्रोविव का साइज है वो छोटा है तो इसके लिए मुझे सिरफ एक ही लीमू रिक्वाइड है तो मैंने इसमें यह लीमू डाल लिया अब मैं क्या करूँगी कि यह एस इस पानी जो है यह इसके अंदर रग दूँगी और अब जनाब इसको म इसके जैसे ईख फुलेगा भिर मैं आपको इसके रिजल्ट्स पता हूंगी कर लेंगे जितनी देर यह हींते अब पानी होरा होगा अंदर रखा ज़िए मश्या हमारे पास ही जो जू गलेंट है थिक हैं हम इस गलेंट को जो है उसको जो है वाहर से हम एक्स्कार्मली इसक तो इस तरह करके अब में इसको एक्स्टवर मदी क्लेन कर ले थी, ठीक है, अच्छा सा स्प्रेड जार और मुझे क्या करती है आप मुझे क्लेना इसको अच्छा से वलश करती है आप इसी ग्रिंट से इसका मैं साफ करता है यहाथ लग जाते हैं आपके सालन के ऑईल के जिसकी वज़ासे जो है यह इसकी जो बॉड़ी है वो गंदी उचाती है तो आपको इसकी बॉड़ी को नीट करने के लिए जो है वो यह सारी चीज़ है रिक्वाइड अब मैंने इसको अच्छे से साफ कर लिया और इसके अपर कि यह जो जित्ते भी जो डाक दब्बय थे वो मैंने रुणुफ कर दिये हैं यह ग्लंट की मदद से हमेने जोहा है इसको रुणुफ कर दिया है अब यह इसारे 20 हम mandate लिया गज़िते भूट के शारी का सारा अपिसको अच्छे से जो है वो ही तरली तो आप दिए जितन के अवे इसको नीट करी आ इसके बाद मैं क्या करूँगी कि i leering लें इसको अच्छे से मैं वो इसको साफ कर रहा हूं। यह ली इस सारी जगों को ऊक्छे से साफ कर में हैं तो साइडी के पेहिफ हैं तो आप साइड कर सकते हैं कि आंइनी चाहिए तो पीजेनो不知道 क्विट को मैं यह जया है थे सारी समय वाखा के जाए यह ओमन की जो वॉल्स है इसके उपर लग जाएगा अब आपको क्या गड़ना है इसको आपने निकालना है ऐसे निकालने गया और आप क्या करेंगे चुकि यह जरा में आप इसको निकाल के रखेंगे और उसके बाद आप इसको अच्छे से अंदर से जितना भी है यह सारी देखेंगे उसकी वॉल्स के उपर जो है वह सारा लग गया अब मैं इसको क्या करूंगी के टिश्यू से अच्छे से साफ करेंगे जी तो वीवर्स आप देखें यह देखें अराम से इसकी वॉल्स से सारा रमून हो जाएगा आपको भी दिखाती हूँ जैसी इसकी वॉल् के उपर चारो तरफ लग गया था तो जनाब अब देखें यह देखें इसकी वॉल्स देखें मैं आपको सारा इंटर्नली और एक्स्टर्नली दिखा रही हूँ कि देखें मेरा माइक्रोवेव कितना नीट एंटरीन हो गया है और इसकी आप मैं इसकी ग्लास फ्लेट है यह लगा दूगी तो जनाब मेरा जो है माइक्रोवेव वो नीट हो गया है उमीद करते हूं कि मेरी यह हम रेमडी आपको पसंद आई होगी क्योंकि बहुत ही इसी है और बिगार किसी साबून यह इस तरह की चीजों से लेमन जो है वो बेस्ट है देखें वह बहुत सी चीजो और बेल आइकोन को ज़रूर प्रेस करें ताकि हर आने वरी नहीं वीडियो आपको टाइमले मिल सकें अपना बहुत ख्याल रखिएगा फी अमानुलाव